Hi guys, this is Sanjay Deswal and welcome back to my YouTube channel. So कैसे हैं आप सब? First of all happy new to all of you. I hope ये साल आपके लिए बहुत प्रोडक्टिव हो। सो, आज की वीडियो में मैं आपके लिए दो चीज़ें लेके आया हूँ, दो सेक्शन में डिवाइडेड वीडियो। एक तो मैं आपको ट्वेंटी सेकेंड Delhi state जो चैम्पियनशिप हो रही है मैं उसके बारे में बताऊँगा, और सेकंड मेरे पास बहुत बच्चों के सवाल आते हैं कि कंपटीशन से कितने दिन पहले रेस्ट लें। ये सभी के लिए इन्फॉर्मेशन होगी जो किसी भी स्टेट में खेल रहे हैं और उनका कंपटीशन आने वाला है। तो कंपटीशन से कितने दिन पहले रेस्ट लें और कितने दिन पहले हम एक्सरसाइजेज अपनी बंद कर दें ताकि हमारी बेस्ट परफॉर्मेंस आए। ये सब चीज़ें मैं आपको बताने वाला हूँ आज, तो वीडियो में एंड तक जरूर बने रहिए। तो आइए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। सो गाइस, सबसे पहले जो ट्वेंटी सेकेंड Delhi state championship होने जा रही है इसके बारे में आपको थोड़ा सा ओवरव्यू दे देता हूँ। तो बीस और इक्कीस जनवरी को दयाल सिंह कॉलेज में लोधी रोड, ये ऑर्गेनाइज कौन करवाता है आपको Delhi state के बारे में आपको थोड़ा सा बताना चाहूँगा। ये ट्वेंटी सेकेंड चैम्पियनशिप है, तो आप समझ सकते हैं बाईस साल से कंटिन्यू हो रही है। इंडिया में हर स्टेट वाइज चैम्पियनशिप होती है, वहाँ से जो बच्चा फर्स्ट और सेकंड आता है वो नेशनल खेलने जाता है। और इस बार का जो नेशनल है जून में नागपुर में होने जा रहा है। तो, तो जो Delhi state में हर वेट में जो फर्स्ट और सेकंड प्लेस जिसकी होगी वो नेशनल के लिए सेलेक्ट होगा। तो ये इंपॉर्टेंस होती है Delhi state खेलने की। और जो नेशनल में सेलेक्ट होता है वो एशिया खेलने जाता है और वर्ल्ड खेलने जाता है। सो इस चीज़ का आप ध्यान रखें कि आप स्टेट नहीं खेलेंगे तो आप नेशनल नहीं खेल सकते। प्राइवेट टूर्नामेंट में और स्टेट टूर्नामेंट में यही डिफरेंस है। यहाँ से आप नेशनल खेलने जा सकते हैं, नेशनल में सिलेक्शन लेके आप एशिया और वर्ल्ड भी खेल सकते हैं। सो हमारी जो फेडरेशन है PAFI, People's Arm Wrestling Federation of India, so उसका जो नेशनल है वो इस बार नागपुर में होने जा रहा है जून में। उसी के लिए सिलेक्शन टूर्नामेंट है ये। तो दोस्तों ट्वेंटी सेकेंड Delhi state championship जो होने जा रही है वो under the aegis of Arm Wrestling Association of New Delhi plus organise by Royal Sports Club. तो बाईस साल से यही करवाते आ रहे हैं लक्ष्मण सर हमारे, तो इसके जो जनरल सेक्रेटरी हैं People's Arm Wrestling Federation of India. Private tournament से वो क्यों डिफरेंट होता है दोस्तों? प्राइवेट टूर्नामेंट्स में आपने वेट कैटेगरीज देखी होंगी, मोस्टली टेन टेन केजीज की वेट कैटेगरी होती है। वो सिर्फ मेंस का होता है, सिर्फ बॉयज़ का होता है, गर्ल्स का टूर्नामेंट नहीं होता। मैक्सिमम टूर्नामेंट्स आपने देखे होंगे। कैटेगरीज जो एज वाइज होती हैं, सब जूनियर, जूनियर, यूथ, ये सब नहीं होता है मोस्टली कॉम्पिटिशन्स में। Delhi state में आपको सभी कैटेगरीज मिलेंगी, sub junior, junior, youth, senior, masters, grand masters, para, और ये सभी आपको कैटेगरीज खेलने को मिलेंगी। तो इसलिए ये स्पेशल होता है कि आप यहाँ पे आपको एज एज कैटेगरी और वेट कैटेगरी आपको प्रॉपर आपको खेलने को मिलेगी। आपका जो अपोनेंट होगा वो सेम आपकी एज का, सेम आपकी कैटेगरी का होगा, जो ब्रैकेट्स बनाई हुई हैं। बताना चाहूँगा जो एज फैक्टर है, तो एज को लेके काफ़ी डाउट्स है कि मैं पंद्रह साल का हूँ, मैं अठारह का हूँ, तो मुझे किस कैटेगरी में खेलने को मिलेगा। तो आज तक आपको नहीं पता था, वो वो बात मैं आपको आज बताने वाला हूँ। एज कैसे काउंट होती है। ये 2024 है, तो 24 में अगर मान लो ये कंपटीशन है 20 और 21 जनवरी को, तो आपकी एज जो है, आप 15 इयर्स के अभी नहीं हुए हो, आप 14 के हो। अगर आप 15 के दिसंबर 31 तक अगर आप 15 के हो जाते हो तो आप जूनियर में खेलोगे। मैं दोबारा आपको समझाता हूँ, अगर आप 2024 के एंड तक अगर 15 के हो जाते हो तो आपको जूनियर में खेलना पड़ेगा अभी। उसके पीछे एक रीज़न है, क्योंकि अगर आप अभी सब जूनियर में खेलते हो तो अभी आप सब जूनियर में खेल के आप 15 के नहीं हुए हो, आप सब जूनियर में खेल सकते हो। अगर आप मार्च, अप्रैल या किसी भी मंथ में आप 15 के हो जाते हो तो नेशनल में आपको जूनियर में खेलना पड़ेगा। तो इसीलिए हम आपको अभी से जूनियर में खिलाएंगे, आप सब जूनियर नहीं खेल सकते, क्योंकि वर्ल्ड में जब हम डेट चेक करते हैं तो उस डेट का जिस दिन वो कंपटीशन होता है उस दिन आप कितनी एज के हो वो चेक किया जाता है। तो अभी आपकी प्लेस आई है सब जूनियर में, बट आप नेशनल तक आप जूनियर हो जाओगे तो आपको हम कैसे खिलाएंगे, क्योंकि जूनियर में ऑलरेडी एक बच्चे ने प्लेस ली होगी दिल्ली स्टेट में, तो उसको हम नहीं हटा सकते। तो जो डेट हम चेक करेंगे वो ध्यान रखना इस चीज़ का, 31 दिसंबर 2024 को जो आपकी एज होगी तो वो काउंट होगी, जूनियर के लिए भी और यूथ के लिए भी। एज कैटेगरीज में बता देता हूँ, सब जूनियर के लिए 14 और 15 साल, जूनियर के लिए 16, 17 और 18 तक, यूथ 18 से 23 साल तक और 23 प्लस सीनियर्स। उसके बाद मास्टर कैटेगरी है 40 प्लस की और ग्रैंड मास्टर है 50 प्लस। तो इस तरीके से कैटेगरीज डिवाइडेड हैं। तो आप अपनी एज चेक करिए, 31 दिसंबर 2024 तक जो आपकी एज बन रही होगी आप उसी कैटेगरी में खेलेंगे। तो ये स्पेशलिटी है दिल्ली स्टेट की कि आपको सभी को गेम खेलने को मिलेगा आपकी कैटेगरी में। उसके बाद रजिस्ट्रेशन कैसे करें, तो दोस्तों registration form मैं अपलोड कर दूंगा, जो इसका लिंक है मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा वीडियो के, तो वहाँ से आप क्लिक करिए। उसके बाद आप ऑनलाइन फॉर्म है, आपको सभी को ऑनलाइन ही अप्लाई करना पड़ेगा, ऑन द स्पॉट एंट्री नहीं है।
ऑनलाइन फॉर्म में आपको, अगर आपको एक हाथ से खेलना है, जैसे आप राइट हैंड से खेलना चाह रहे हैं तो आपकी पाँच सौ रुपये एंट्री फ़ीस है। अगर आप अदर कैटेगरीज खेलना चाहते हैं तो पाँच सौ रुपये अलग से हैं, तो five hundred rupees one one category की फ़ीस है आपकी। अगर आप अदर कैटेगरीज भी खेलना चाहते हैं लाइक लेफ़्ट हैंड या फिर जूनियर हो आप, तो आप यूथ में भी खेल सकते हैं, यूथ सीनियर में भी खेल सकता है, बट आप अपनी एज से कम वाली कैटेगरी में नहीं खेल सकते, आप अपनी एज से ऊपर वाली में खेल सकते हो। एक कंपटीशन आप खेल लोगे दिल्ली स्टेट का तो आपको सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी, रजिस्ट्रेशन कैसे हो रहा है, on the spot body weight कैसे होता है। और अगर आप ये सिक्सटीन तक हमारा फॉर्म अवेलेबल है, सिक्सटीन के बाद अगर आप रजिस्ट्रेशन करते हैं तो आपको तीन सौ रुपये पेनल्टी देनी पड़ेगी, तो आपको आठ सौ रुपये देने पड़ेंगे अगर आप ऑन द स्पॉट एंट्री करते हैं। तो बेटर रहेगा आप सिक्सटीन तक ऑनलाइन फॉर्म भर दें। तो दोस्तों अभी मैं आपको बताने वाला हूँ कि शेड्यूल क्या रहेगा बीस और इक्कीस तारीख का। तो बीस तारीख को सुबह साढ़े सात बजे से आपके वेइंग स्टार्ट हो जाएंगे। तो जूनियर, सब जूनियर सबसे पहले इनका वेट होगा, और उस दिन बीस तारीख को ही सब जूनियर, जूनियर और पैरा, इन तीनों के सभी गेम्स ख़त्म हो जाएंगे। और ट्वेंटी फर्स्ट को यूथ, मास्टर्स, वुमेंस और सीनियर कैटेगरी, तो ये सब ट्वेंटी फर्स्ट को होगा। और शेड्यूल में थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो सकता है, ज़्यादा नहीं होगा। प्रोग्राम हमने इसी तरीके से सेट किया है। इस बार दो दिन का है तो ईजिली आपको बहुत अच्छे से खेलने को मिलेगा। और सभी का जो बॉडी वेट होगा वो बीस तारीख को ही होगा, सीनियर्स का भी। आपने ऑनलाइन फॉर्म तो भर दिया है, बट आपका रजिस्ट्रेशन वहाँ पे ऑन द स्पॉट आपका वेट चेक होगा और आपको आई कार्ड मिलेगा, वो बीस तारीख को ही होगा, सीनियर्स का भी। तो ये ना सोचे कि हर बार हो जाता है हमारा, हम इक्कीस को डायरेक्ट जाके वेट दे देंगे। इक्कीस को कोई हम वेट नहीं लेंगे, बीस को सभी का रजिस्ट्रेशन होगा और बीस को ही आपको वेट देना होगा। दोस्तों आपने देखा होगा दिल्ली स्टेट में जो रेफरीज होते हैं, मैं आपको दिखाऊंगा पिक्चर्स। हम दो हज़ार तेरह चौदह से तो मैं जुड़ा हुआ हूँ, मैं खुद रेफरी होता हूँ वहाँ पे। तो उसमें और एक प्राइवेट टूर्नामेंट में जो लोकल टूर्नामेंट्स हो रहे हैं उनमें बहुत ज़्यादा डिफरेंस होता है। यहाँ पे आप रेफरी की ड्रेस कोड दे सकते हो, प्रॉपर रेफरीज मिलेंगे आपको, प्रॉपर ड्रेसअप होती है उनकी, और डिसीजन हम कोशिश करते हैं कि फेयर डिसीजन रहे। आपने देखा होगा लोकल टूर्नामेंट जो होते हैं उनमें रेफरीज के पास टी शर्ट्स तक नहीं होती हैं, ऐसी लाल पीली टी शर्ट पहन के आप वो मैचेस करा रहे होते हैं। हमें यही नहीं पता होता ये प्रैक्टिस मैच है या क्या कोई टूर्नामेंट चल रहा है, ये आप खुद भी चेक कर सकते हैं। तो दिल्ली स्टेट का एक्सपीरियंस आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा आपको उसमें। अभी लास्ट मैंने एक रिसेंट टूर्नामेंट में देखा, लेफ्ट हैंड का मैच चल रहा है, रेफरी उसमें लेफ्ट साइड में खड़ा होता है ताकि एल्बो देख सके, बट रेफरी राइट साइड में खड़ा है। कोशिश करेंगे कि सबको फेयर डिसीजन मिले, फिर भी आपको डाउट रहेगा तो आप प्रोटेस्ट कर सकते हैं उसी टाइम पे। तो ये रूल्स मैंने लास्ट वीडियो में आपको डिस्कस किए थे कि रेफरीज रूल्स क्या रहते हैं, तो ये सब चीज़ें आप ध्यान रखना। ये सब चीज़ें आपको आगे काम आएंगी, अभी आपको अजीब लग रही होंगी ये चीज़ें, बट ये चीज़ें फ्यूचर में आपको बहुत काम आएंगी जब आप नेशनल खेलेंगे, इंटरनेशनल खेलेंगे। मैं एक और ज़रूरी चीज़ जो सबके मन में सवाल है कि क्या हम खेल सकते हैं। देखो दोस्तों, दिल्ली एनसीआर के सभी प्लेयर्स खेल सकते हैं, फ्रेशर्स खेल सकते हैं जो आज तक कोई टूर्नामेंट नहीं खेले, बट जो अदर फेडरेशन के प्लेयर्स हैं वो अलाउड नहीं है। अगर उनको खेलना है वो कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, उसका प्रोसीजर आपको लक्ष्मण सर बताएंगे। बाकी बहुत अच्छा कंपटीशन होने वाला है, आपको ज़रूर खेलना चाहिए। लोग बच्चे मुझसे पूछते हैं कि भैया खेलूँ या ना खेलूँ, जो फ्रेशर्स हैं, तो उनके लिए मैं बता देना चाहता हूँ कि कंपटीशन खेलना सबसे बड़ी चीज़ है। आपकी सारी ट्रेनिंग, सब प्रैक्टिस एक जगह, और एक कंपटीशन में परफॉर्म करना वो एक अलग चीज़ है। तो आपको पार्टिसिपेट ज़रूर करना चाहिए, आपको एक्सपीरियंस जो उससे मिलेगा वो आपको कहीं भी नहीं मिल सकता। दोस्तों ये तो बात हुई दिल्ली स्टेट चैम्पियनशिप की। अब आते हैं हमारे दूसरे टॉपिक पे कि आपको कंपटीशन से कितने दिन पहले रेस्ट लेना चाहिए या कितने दिन पहले एक्सरसाइज छोड़ देनी चाहिए। मेरे हिसाब से जो बेस्ट तरीका है, आप तीन दिन रेस्ट लीजिए, तीन दिन हाथ को आप आइसिंग करिए या कुछ भी टावल ठंडा करके आप उसको दो तीन बार दिन में उसकी सिकाई कर सकते हैं ठंडे से। तो हाथ को आपको ठंडा करना है तीन दिन पहले और कोई एक्सरसाइज नहीं करनी। कंपटीशन वाले दिन आप उसको गर्म करेंगे दोबारा से आपके इवेंट से पहले। तो ये मुझे लगता है बेस्ट तरीका है। और एक्सरसाइज का मैं बता देता हूँ, आप एक्सरसाइज दस दिन पहले आप लास्ट अपना सेशन करिए, हैवीएस्ट जो सेशन रहता है प्लस टेबल प्रैक्टिस आप दस दिन पहले करिए। उसके बाद आप तीन चार दिन लाइट वेट से ट्रेनिंग करिए और स्ट्रेच बैंड से ट्रेनिंग करिए। जो आपकी मूवमेंट रहती है, आपकी, आपका जो एंगल है, आपकी जो स्पीड आती है, जो रेडी गो पे अटैक आता है, तीन चार दिन वो करिए और तीन दिन के लिए आप कंप्लीट रेस्ट करिए। आपके हाथ की रिकवरी बहुत ज़रूरी है, आप बहुत अच्छा खेल पाएंगे उसके बाद। बाकी सबकी बॉडी स्ट्रक्चर अलग होता है, सबका न्यूट्रिशन अलग होता है, तो आपका रिकवरी कितने दिन में हो रही है वो आप खुद चेक करिए। मेरे हिसाब से ये बेस्ट तरीका था, आप इसको अप्लाई करके देखिए, आपको बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा, आपका हाथ बहुत अच्छे से चलेगा। तो ये चीज़ सभी प्लेयर्स के लिए ऑल ऑल ओवर इंडिया या जो भी मुझे देख रहे हैं। और आपकी डाइट बहुत ज़रूरी है, आप कार्ब्स प्रोटीन ज़रूर खाइए, उससे आपकी रिकवरी बहुत अच्छी होती है। अगर आपको वेट की कोई टेंशन नहीं है, अगर आपको वेट कम नहीं करना है तो आप कार्ब्स ज़रूर खाइए। कार्बोहाइड्रेट बहुत ज़रूरी है आपके लिए, उससे पावर बहुत अच्छी आती है। प्रोटीन से रिकवरी होती है, बट कार्ब्स भी बहुत ज़रूरी है। All the best for the Delhi state championship. तो मैं भी वहाँ पे आ रहा हूँ, आप सब मुझसे मिल सकते हैं। मैं वहाँ पे हेड रेफरी रहूँगा, तो आप सब मुझसे मिल सकते हैं। लक्ष्मण सर रहेंगे, योगेश रहेंगे, तो सभी जो भी मोस्टली हमारे यहाँ के बेस्ट प्लेयर्स हैं जो आपने मेरी वीडियोस में देखे होंगे, वो सभी खेलने आ रहे हैं। आपके वहाँ भी अगर कोई आपके डाउट होंगे तो मैं वहाँ पे दो दिन रहूँगा, बीस और इक्कीस को, तो आप मुझसे वहाँ पे डायरेक्टली मिल सकते हैं, मुझसे बात कर सकते हैं। कोई भी क्वेश्चंस होगा आप मुझसे वहाँ पे डायरेक्ट पूछ सकते हैं।
तो गाइज I hope ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, आपके कुछ और डाउट्स क्लियर हुए होंगे दिल्ली स्टेट को लेके और अदर क्वेश्चन जो था उसको लेके। जल्द मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप तैयारी करिए and happy new year once again, stay tuned.